Hello friends, welcome back to my channel make career today. दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही खास है। जी हाँ, मॉल में बहुत सारी वैकेंसीज निकल कर आई है। दसवीं पास है अगर आप, बारहवीं पास है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। किसी भी चीज़ का एक्सपीरियंस नहीं है, फ्रेशर है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। महिला पुरुष दोनों अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी फीस देने की ज़रूरत नहीं है इसमें, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है ये वैकेंसी। इसमें कुछ नहीं करना होगा। सात आठ घंटे की यहाँ पे आपको ड्यूटी निभानी होगी। कोई टारगेट बेस्ड जॉब नहीं है यहाँ पे। मॉल के अंदर यहाँ पे आपकी जॉब रहेगी। बहुत ही इजी स्टेप्स के साथ मैं आपको यहाँ पे बताने वाली हूँ कि कैसे अप्लाई करना है, सैलरी कितना रहेगा, कितने घंटे काम करना है, काम क्या रहेगा, कौन सी पोस्ट है, लोकेशन क्या है, ये सारी चीज़ें मैं आपको आज की वीडियो में बताने वाली हूँ। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे मैं रिक्वेस्ट करूँगी दोस्तों, प्लीज़ आप सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और लाइक भी कीजिएगा अगर वीडियो पसंद आए, और बेल आइकन हिट कीजिएगा। तो बिना टाइम वेस्ट किए करती हूँ वीडियो को start on my computer screen. Friends, जैसे कि मैंने आपको बताया, यहाँ पे बहुत अच्छी वैकेंसी निकल कर आई है जो कि मॉल से है। जी हाँ, विशाल मेगा मार्ट का नाम सुना होगा, बहुत ही पुराना और बहुत ही फेमस वेल नोन मॉल है। यहाँ पे रिक्रूटमेंट निकल कर आई है 2023 के लिए। एक एक करके मैं आपको बताने वाली हूँ कौन कौन सी वैकेंसी यहाँ पे निकल कर आई है। तो name of organisation Vishal mega mart है। ये एक बहुत बड़ा मॉल है, आपने सुना ही होगा इसका नाम। पोस्ट कौन कौन सी निकल कर आई है यहाँ पे? कैशियर की पोस्ट निकल कर आई है यहाँ पे, sales associate, store manager, buyer, visual merchandiser, advertiser, marketing manager, cleaning staff, ये सारी पोस्ट निकल कर आई है। क्या काम करना पड़ेगा आपको मैं वो भी बताने वाली हूँ। टोटल पोस्ट जो निकल कर आई है वो 20 से 30, जी हाँ 20 से 30 की पोस्ट निकल कर आई है यहाँ पे। बहुत सारी पोस्ट, बहुत इजी अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन मोड यहाँ पे है अप्लाई करने का। तो पहले थोड़ा सा पढ़ लेते हैं यहाँ पे, मैं बता देती हूँ आपको काम क्या करना हो। अगर आप कैशियर के लिए अप्लाई करना चाह रहे हैं तो आपको क्या करना होगा, आपको जो भी आइटम्स होते हैं वो स्कैन करने होते हैं, प्राइस चेक करना होता है, क्वांटिटी चेक करनी पड़ती है करेक्ट तरीके से, और आपको असिस्ट करना पड़ता है प्रोडक्ट्स के ऊपर, रिटर्न्स को हैंडल करना होता है। तो बेसिकली कैशियर का ये काम होता है, जो कि बेसिकली प्राइस एंड क्वांटिटीज़ आपको यहाँ पे करेक्ट करके मेंटेन मैनेज करनी होती है यहाँ पे। उसके बाद है सेल्स एसोसिएट की। तो सेल्स एसोसिएट का बेसिकली काम क्या रहता है? सेल्स एसोसिएट का जो रिस्पॉन्सिबल रहेगा वो working closely with customer, customer के साथ बहुत क्लोज आपको काम करना होगा। जो भी कस्टमर पूछ रहे हैं उसका आंसर देना होगा। कोई भी कस्टमर किसी प्रोडक्ट के बारे में पूछते हैं, प्राइसिंग के बारे में पूछते हैं, सेल के बारे में, डिस्काउंट के बारे में पूछते हैं, तो वो आपको वहाँ पे गाइड करना होगा, कस्टमर को अच्छे से सॉल्यूशन बताना होगा, राइट आंसर देना होगा। बेसिकली ये आपका सेल्स का काम होता है।
उसके बाद है स्टोर मैनेजर। स्टोर मैनेजर का काम क्या रहेगा? स्टोर मैनेजर आपको यहाँ पे डेली ऑपरेशंस चेक करना होगा और यहाँ पे आपको इफेक्टिवली देखना होगा कि सब कुछ स्मूथ चल रहा है। सेल्स टीम को मोटिवेट करना होगा, यहाँ पे बिजनेस स्ट्रैटेजीज लानी पड़ेगी, प्रमोशनल डेवलप करना पड़ेगा। बेसिकली आपको यहाँ पे जो स्टोर मैनेजर का काम होता है वो स्टाफ को ट्रेनिंग देना होता है, सुपरवाइज़र को ट्रेनिंग देना होता है और साथ ही में सेल्स टीम को मोटिवेट करना होता है कि आप अच्छे से मैनेज करिएगा। तो ये स्टोर मैनेजर का काम होता है, यहाँ पे आपको करना होगा। और अगर आप कम पढ़े लिखे हैं तो कम पढ़े लिखे के लिए मेरे पास जो वैकेंसी है वो क्लीनिंग स्टाफ की है। क्लीनिंग स्टाफ में आपको क्या करना होता है, आपको जो बेसिक क्लीनिंग होती है वो आपको ध्यान रखनी पड़ती है, चाहे वो मॉल में हो चाहे वो कहीं पे भी हो। अगर आप मॉल में करते हैं यहाँ पे, यहाँ पे आपको फ्लोर्स को बार बार क्लीन करना पड़ेगा। आपको जो भी डस्ट दिखती है वो आपको क्लीन करनी पड़ेंगी। आपको झाड़ू, पोछा, vacuum, dusting, pickup larger object, ये सारे आपको यहाँ पे मेंटेन करना होगा एक मॉल में। आपको देखना होगा कहीं डस्ट होनी है तो वो आपको क्लीन करनी होगी। बेसिकली ये क्लीनिंग के लिए है। अगर आप कम पढ़े लिखे हैं तो आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद है यहाँ पे बात कर लेते हैं नीचे अप्लाई मोड की। आपको ये समझ आ गया होगा रिस्पॉन्सिबिलिटी जो मैंने आपको बताई है, आपको क्या करना होगा। अब अप्लाई मोड में क्या है, अप्लाई मोड आपका ऑनलाइन रहेगा, कोई भी फीस की रिक्वायरमेंट नहीं है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आप अप्लाई कर सकते हैं। इंडिया के कहीं के भी रहने वाले हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। जी हाँ, इंडिया में कहीं पे भी रहते हैं आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। महिला पुरुष दोनों अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट इसमें जो रहेगी, कैंडिडेट आपका मिनिमम 18 साल होने चाहिए, मैक्सिमम स्पेसिफाइड नहीं है इसमें। सो कम से कम 18 साल की उम्र होनी चाहिए तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। रिलैक्सेशन में आपका S C S T O B C relaxation government की गाइडलाइन के रूल होना चाहिए और एस सी एस टी पाँच साल, ओ बी सी तीन साल। अब दोस्तों कि मॉल की तरफ से आपको सैलरी पैकेज कितना मिलने वाला है, यानी कि Vishal mega mart salary package कितना देगा, वो आपका डिपेंड करता है पोस्ट के ऊपर। स्टार्टिंग आपका जो रहेगा वो दस हज़ार रहेगा। अगर आप क्लीनिंग में भी अप्लाई करते हैं तो दस से पंद्रह हज़ार आपका सैलरी रहेगा। सो दस से लेकर चालीस पचास हज़ार तक यहाँ पे आपको सैलरी पैकेज मिल सकता है। वो डिपेंड करता है कौन सी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं। उसके बाद है यहाँ पे स्पेसिफिकली लिखा हुआ है जनरल ओबीसी की कोई फीस नहीं है, एससी एसटी की भी कोई फीस नहीं है, पीएच कैंडिडेट की भी कोई फीस नहीं है। तो कोई कंसल्टेशन चार्जेस नहीं है, कोई हिडन चार्जेस नहीं है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अप्लाई कर सकते हैं। एजुकेशन में आपका दसवीं पास है आप कर सकते हैं अप्लाई। बारहवीं पास वालों के लिए बैचलर डिग्री, पोस्ट ग्रेजुएशन एक रिकॉग्नाइज बोर्ड यूनिवर्सिटी के पास आउट होने चाहिए, आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस आपका जो रहेगा वो इंटरव्यू के बेस पर रहेगा, यानी कि इंटरव्यू किस तरह से दे रहे हैं आप। अगर आप फ्रेशर हैं तो ज़्यादा आपसे क्वेश्चंस नहीं पूछेंगे, अगर आप एक्सपीरियंस हैं तो आपका पास एक्सपीरियंस पूछा जाएगा कि काम आप क्या करते थे। सो बेसिकली आपका जो सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा वो आपका इंटरव्यू के बेस पर रहेगा।
सो गाइस, अभी तक मैंने आपको सारी चीज़ें क्लियर कर दी हैं कि आपका जो सैलरी पैकेज क्या रहेगा, लोकेशन क्या है, पोस्ट आपको एक एक करके मैंने प्रोफाइल भी बता दी है डिस्क्राइब करके कि क्या आपको करना पड़ेगा यहाँ पे। अब मैं बात आने जा रही हूँ आपको कि अप्लाई कैसे करना है। दोस्तों बहुत ही ईजी वे में आपको बता रही हूँ। अप्लाई करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक शेयर किया है, उस पर क्लिक कीजिएगा और ईजिली आप अप्लाई कर सकते हैं। कोई दिक्कत परेशानी आती है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिए, जल्दी रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। सो फ्रेंड्स, I hope आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो। अगर वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक कीजिएगा और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा जाते जाते। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।